आज का हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए मैंने मूंग दाल और चावल लिए थे, जिन्हें अच्छे से धोकर तीन से चार घंटे भिगो के रखे थे या रात भर आप सोक करके रखिए। उसके बाद पानी निकाल के इसको ब्लेंड करना है तो एक हिस्सा मैंने ब्लेंड कर लिया है। दूसरे हिस्से में मैं कुछ चीज़ें ऐड करूँगी, जिसमें दही ऐड करूँगी। दही के साथ कुछ चीज़ें और जाएगी जिससे फ्लेवर और अच्छा आएगा, जैसे कि अदरक, हरी मिर्ची है, पुदीने की पत्तियाँ और जीरा है, ये सब डाल के इसको पीस लेते हैं। पीसते वक्त मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और पूरे बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये बढ़िया सा फ्लेवरफुल बैटर जो है हमारा रेडी है तो अभी इसको रख देते हैं थोड़ी देर साइड में और एक मसाला रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में तेल गरम कर लिया, मैंने जीरा डाल दिया, राई डाल दी इसमें, हरी मिर्ची बारीक कटी हुई और कुछ कड़ी पत्ते इसमें डाल दिए मैंने। और जैसे ही ये चटकने लगे तो कुछ मसाले यहाँ पे डालना है, जिसमें हल्दी, नमक, आमचूर, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और सांभर मसाला है। सांभर मसाले से इसका फ्लेवर जो है बहुत ही बढ़िया आएगा, तो ज़रूर आप डालिएगा। मसालों को जस्ट कुछ सेकंड भुनना है ऑयल में, ताकि इनका कच्चापन चला जाए। जस्ट कुछ सेकंड भुनना है, जलाना बिल्कुल नहीं है। उसके बाद बॉईल किए हुए मैश्ड आलू, इसमें पाँच से छः आलू आप डाल दीजिएगा और अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा मसाले के साथ। तो झटपट से ये बनने वाली जो स्टफिंग है तैयार हो जाएगी। और इजी सिंपल सी मैं रेसिपी आपको बता रही हूँ, बहुत बढ़िया है। बारीक कटे हुए हरे धनिया लास्ट में डाल देंगे, गैस को कर लीजिएगा ऑफ और ये स्टफिंग बनकर बिल्कुल तैयार है। जैसे ये थोड़ी ठंडी हो जाए तो इसके छोटे छोटे बॉल्स आप बना लीजिएगा बिल्कुल इस तरह से। बिल्कुल देखिए मैंने कैसे छोटे छोटे से बॉल्स बनाए, ऐसे हमें चाहिए। बैटर में डालना है लास्ट में बेकिंग सोडा, जब आप ये नाश्ता बनाने वाले रहेंगे। सोडा के ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला देंगे। फिर ये बैटर जो है हमारा बिल्कुल रेडी है नाश्ता बनाने के लिए। तो सोडा कभी भी लास्ट में डालिएगा आप। या मैंने अप्पे पैन लिया है जिसको मैं ग्रीस कर ले रही हूँ। ऑयल थोड़ा थोड़ा डाल के इसमें ऑयल ज़रूर डालिएगा। मस्टर्ड सीड इसमें डाल देंगे, राई के दाने, साथ ही कुछ कड़ी पत्ते बारीक करते हुए इसमें डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया दिखने में और टेस्ट भी इससे बढ़ेगा। और ये बैटर जो थोड़ा सा एक एक चम्मच जितना डालना है और बीच में फटाफट से आप इसको फंसा लीजिएगा बॉल को, आलू के बॉल को। आप वेट मत कीजिएगा कि सारे में डाल के फिर बॉल बॉल जो है एक साथ डाले, ऐसा मत कीजिएगा, नहीं तो तब तक वो पक जाएगा आटा। तो यहाँ पे बस एक चम्मच डालना है, जल्दी से बॉल को डाल देना है और ऊपर से वापस से बैटर को फिल कर देना है। तो ये बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बन रहा है जो कि हेल्दी है, टेस्टी है, बहुत ही प्यारा सा है। तो आप भी ज़रूर इसको ट्राई करें। मूंग दाल की जगह पे आप उड़द दाल का इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसे ही कुछ सेकंड के बाद आपको लगे नीचे से सिक चुका है, आप इसको चम्मच की हेल्प से पलटा लीजिएगा ताकि ऊपर वाला हिस्सा भी अच्छे से सिक जाए। और आप देख पा रहे होंगे कितना प्यारा सा कलर आया है इस अप्पे का।
बहुत दिखने में मस्त लग रहा है, मतलब देख के मन करे कि हाँ यार ये बहुत टेस्टी होगा और सच्ची बताऊँ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मिस बिल्कुल मत कीजिएगा। आपने देखा ना कितनी जल्दी हमने फटाफट से ये बना लिया, कुछ ही मिनटों में ये बनकर तैयार हो जाते हैं अप्पे। तो बस नीचे से भी आप देख लीजिएगा सिक गया है अच्छी तरह से, तो निकाल लीजिएगा। और ये देखिए कितना मस्त लग रहा है, बहुत बढ़िया है। तो इसको आप बढ़िया से सर्व कीजिएगा धनिया पुदीने की चटनी के साथ। तो मैंने भी धनिया पुदीने की चटनी बना ली थी, अब अच्छे सॉस के साथ खाना पसंद करें जैसे भी। सेम बैटर का इस्तेमाल करके मैं यहाँ पे डोसा भी बना रही हूँ। वही बैटर है जो मैंने अप्पे में इस्तेमाल किया और उसी का ही आप इस तरह से डोसा भी बना सकते हो। तो दो तरह के नाश्ते आप बना सकते हो सेम बैटर सेम स्टफिंग का इस्तेमाल करके। तो है ना ये बढ़िया सी रेसिपी, बैटर बच जाए फ्रिज में रख लीजिएगा आप, नेक्स्ट डे आप डोसा बना लीजिएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी है। वीडियो कैसे लगा आज का, पसंद आया हो तो लाइक के साथ साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। पेज पर नए हो पेज को फॉलो ज़रूर कीजिएगा और इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत डिलीशियस से अप्पे और डोसा भी बहुत बढ़िया है। तो ये देखिए कितना मस्त लग रहा है, बच्चों को बेहद पसंद आएगा क्योंकि हमने इसमें आलू भी ऐड किया है। तो अभी इंजॉय कीजिए। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।